बैक फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube channel MK art Hindi English में। और आज हम लोग बात करने वाले हैं verb की। Verb का मतलब क्या होता है? क्रिया। तो क्रिया की बात करेंगे। क्रिया से पहले हमने Parts Of Speech के नाउन, प्रोनाउन, adverb, एडजेक्टिव, ये सब कुछ आपको समझा दिए हैं। आप जाइए हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में और देख लीजिए जा करके। जब आप सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेंगे तो आपके लिए टेंस सीखना आसान हो जाएगा। अगर आपको टेंस भी सीखने हैं तो आप जाइए हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में, टेंस खोलिए और उनकी प्रैक्टिस करने के बाद फिर आप आइए, आपको verb आसानी से समझ में आएंगे। चलिए बात करते हैं verb की। A verb is a word used for saying something. एक verb जो यूज होती है, एक शब्द है जो यूज होता है किस लिए? फॉर सेइंग समथिंग, कुछ कहने के लिए। अबाउट द सम पर्सन, किसी व्यक्ति के और अथवा किसी वस्तु के, यानी थिंग का मतलब क्या होता है? वस्तु के। और या हम दूसरे शब्दों में कहें, a verb is a word, verb एक ऐसा शब्द है that states something about a person, जो किसी एक व्यक्ति या वस्तु के बारे में बताता है, उसे हम verb कहते हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल से देखते हैं। अदिति लाफ्स, अदिति क्या करती है? हंसती है। तो हंसना क्या है? एक verb है। हंसना, गाना, रोना, सोना, धोना, ये सारी सारी क्या होती हैं? Verbs होती हैं। A dog is a dead, the dog is a dead, नहीं सॉरी, यहाँ पर द डॉग इज डेड, तो यहाँ पर जो डॉग है वो, यहाँ जो helping verb इसकी दी हुई है, यानी सहायक क्रिया इज, क्या दी हुई है? इज दी हुई है। तो कहने का मतलब कौन-कौन सी प्रकार की क्रियाएं होती हैं वो आगे हम डिटेल से देखेंगे। पहले तो हम यहाँ देख लिए लाफ आपको दी हुई है, यहाँ पर इज दी हुई है। आगे देखते हैं रमिता लाफ्स, और रमिता क्या करती है? हंसती है। ए, सिंग, सिंग्स, सॉरी, रमिता सिंग्स, तो रमिता गाती है। तो गाना भी एक क्या है आपकी, यहाँ पर जो गाने की क्या है, एक क्रिया है। तो हंसना, गाना, रोना, ये सारी सारी क्या हैं? क्रियाएं हैं। चलिए देखते हैं कि कितने प्रकार की verbs होती हैं। तो यहाँ पर देखते हैं काइंड्स ऑफ verb. तो verb कितने प्रकार की होती हैं? तो verb यहाँ पर दो प्रकार की दी गई हैं, एक है ट्रांजिटिव verb और दूसरी है इंट्रांसिटिव verb. पहले बात करेंगे ट्रांजिटिव verb की, फिर बात करेंगे इंट्रांसिटिव verb की। सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया, दो प्रकार की क्रियाएं होती हैं। चलिए देखते हैं कौन-कौन से दो प्रकार हैं और इनको डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पर आपके दिया हुआ है transitive verb, a verb which requires an object, एक verb जिसे ऑब्जेक्ट की आवश्यकता हो, यानी कर्म की जरूरत हो। किसकी? कर्म की। कर्म की आवश्यकता हो, रिक्वायर्स हो, तो वहां पर आप कह सकते हैं कि ये ट्रांजिटिव verb है। कैसी verb है? ट्रांजिटिव verb है। After it, it to complete its sense is called a transitive verb. इसको कंप्लीट करने के लिए, टेंस को कंप्लीट करने के लिए जहां पर verb को ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़े वो आपकी ट्रांजिटिव verb होती है। कौन सी? ट्रांजिटिव verb होती है। चलिए इसके आगे देखते हैं इसके कुछ examples. एग्जाम्पल में कौन कौन दिए हैं। The man killed a snake, तो स्नेक क्या है? एक ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट से पहले क्या उसका हुआ है? किल्ड। किल्ड का मतलब होता है मारना। तो ऑब्जेक्ट से पहले उसकी क्या दी हुई है?
क्रिया दी हुई है, यानी verb दी हुई है, तो आप कह सकते हैं कि ये कौन सा सेंटेंस है, एक ट्रांजिटिव सेंटेंस है जिसमें जो verb है उसके पास ऑब्जेक्ट है। ठीक है, उसके बाद दूसरा दिया the boy open the window. Window आपका क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट से पहले ही आपकी क्या दी गई है, verb दी गई है, क्रिया दी गई है, तो आप कह सकते हैं ये एक ट्रांजिटिव क्रिया है। ठीक है, तीसरा दिया हुआ है Aditi made a doll. Aditi क्या करती है, एक डॉल बनाती है, तो डॉल क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट से पहले मेड माने बनाना होता है, तो वो एक क्रिया है। क्रिया का मतलब क्या होता है, जब कोई मूवमेंट हो रहा है, कोई काम हो रहा हो, तो उसे हम क्या कहेंगे, क्रिया कहेंगे। चलिए देखते हैं intransitive verb. Intransitive verb, a verb which does not require an object to complete its sense. एक verb जिसे कंप्लीट होने के लिए ऑब्जेक्ट की आवश्यकता नहीं होती है वो इंट्रांसिटिव verb कहलाती है। देखिए बट मेक्स गुड सेंस, लेकिन उससे क्या है, उसका जो मतलब है, सेंस का मतलब क्या होता है, मतलब, तो मतलब निकलता है बाय इटसेल्फ, अपने आप, is called an intransitive verb, उसे कहेंगे इंट्रांसिटिव verb. इंट्रांसिटिव verb के एग्जाम्पल देखते हैं कौन कौन से हो सकते हैं। चलिए एग्जाम्पल पहले नोट करते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो एग्जाम्पल देखते हैं, द मैन डाइड, व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है, तो यहाँ देखिए ये आपकी क्या है, एक क्रिया है। द गर्ल स्माइल्ड, लड़की ने मुस्कुराया, तो ये भी आपकी क्रिया है और सेंटेंस भी पूर्ण है, तो ये इंट्रांसिटिव है। कैसे है, इंट्रांसिटिव है। इंट्रांसिटिव में क्या होता है कि सेंटेंस भी पूर्ण होते हैं और जो आ, मतलब है यानी जो उसका सेंस है वो भी पूरी तरीके से निकलता है। फिर दे-, दूस-, तीसरा सेंटेंस देखेंगे, द सन शाइन्स, सूर्य चमकता है, तो शाइन्स यहाँ पर दिया हुआ है, कहने का मतलब ये भी एक इंट्रांसिटिव सेंटेंस है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि ट्रांजिटिव और इंट्रांसिटिव कौन-कौन सी verbs हो सकती हैं। चलिए यहाँ पर हम एक और तरीके से आप समझने का प्रयास करते हैं कि जैसे आपको बी फॉर्म में जो verbs मिलती हैं, कौन सी फॉर्म में, वी फॉर्म में, जिसको हम डिटेल से आपको बता देते हैं वी फॉर्म क्या होता है। वी फॉर्म में जो verbs होती हैं जैसे is am are was were will shall has have had does do did, तो ये सारी सारी क्या होती हैं, वी फॉर्म होती हैं। कौन सी फॉर्म में होती हैं, वी फॉर्म में। वी फॉर्म में कहाँ कहाँ उपयोग करते हैं, कैसे उपयोग करते हैं, उनको हम लोग helping verb कहते हैं। कौन सी, helping verb, ठीक है, helping verb. और जो आपके ट्रांजिटिव और इंट्रांसिटिव में आपको बताया गया है वो होती हैं मैन verb. कौन सी verb, मैन verb होती हैं। और मैन verb में जाना, आना, खाना पीना, रोना धोना, यानी गो, स्लीप, रन, ईट, ये सारे के सारे जो शब्द बोले जाते हैं ये सारे के सारे मैन verb के अंतर्गत आते हैं। helping verb को लिंकिंग verb भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, लिंकिंग verb. लिंकिंग verb, इसे लिंकिंग verb भी कहा जाता है। और जो मैन verb होती है, आपने देखा होगा कि एम बी की first form, second form, third form, ये होता है ना वी की फर्स्ट फॉर्म, वी की सेकेंड फॉर्म, वी की थर्ड फॉर्म, वी की फोर्थ फॉर्म। तो ये सारी सारी जितनी फॉर्म्स आपको बता रहे हैं, ये सारी सारी फॉर्म जो होती हैं वो मेन verb की होती हैं। किसकी होती हैं? मेन verb. और जो बी की फॉर्म में होती हैं, is am are was were has have had, इनका अगर उपयोग नहीं आता है तो आप जाइए हमारे यूट्यूब चैनल पर और जा करके वहाँ आप इनको डिटेल के साथ सीख सकते हैं। चलिए वीडियो को करते हैं यहीं पर ख़त्म, मिलते हैं अगले किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।